आपने हिंदुस्तान में एक शो को जज किया जहां से ये Kapil Sharma जो है ये आ,
जी जी। ये ये अभी भी वो <clears throat> अब उसका नाम मैंने बदल दिया है। वो कपिल जो है ना, वो उसकी नॉलेज नहीं है, वो एडाप्टर है, आपकी चीज़ें वो ऑब्जर्व करता है। तो उनके पास इतना भी आ जाए बड़ी बात है। तो हिंदुस्तान में सबसे बड़ा फुकदान बहरान है तो वो कॉमेडी का है। एक अरब सताईस करोड़ में कोई आदमी स्पॉन्टेनियस बोलने वाला नहीं है पूरे हिंदुस्तान में। चैलेंज करके मैं देता हूँ
ये प्रॉम्प्टर पे लिखा हुआ बोलते हैं,
प्रॉम्प्टर पे भी और रिहर्सल्स
पहले तो स्क्रिप्टेड होता है, स्क्रिप्टेड, फिर उसके बाद टेलीप्रॉम्प्टर।
और टेली प्रॉम्प्टर होता है और उसके बाद रिहर्सल्स होती हैं, सेटिंग करते हैं बाकायदा। हम तो स्पॉन्टेनियस है, अभी मैं आप क्या है तो मैंने कौन सी सेटिंग आपसे की? आप, आप किसी भी सब्जेक्ट पे बात करें।
ये आमद है। कॉमेडी आपका पैशन है, आपका लव है, तो मोहब्बत भी आप कॉमेडी में करते हैं या सीरियस होकर करते हैं?
<clears throat> नहीं नहीं, मैं कॉमेडी में मोहब्बत में बहुत सीरियस मोहब्बत करता हूँ, खतरनाक किस्म की।
वो कैसे?
बस हो जाती है मुझसे, करता तो मैं ऐसा कोई नहीं।
नहीं, स्टार्ट कॉमेडी में करते हैं कि चल गई तो ठीक है, वरना
<laughs> ये अपना बता रहा है, इसने ऐसे ही की थी, इसने कॉमेडी में जुर्रत की थी, वो पका हो गया काम।
ओ बाजी, बाजी डर गई, बाजी डर।
मिल गए तो ठीक है, वरना कोई बात नहीं।
ओ, ओ, ओ।
कहते हैं जो लोग बहुत हंसाते हैं उसके पीछे कोई ना कोई दुख होता है। कभी ऐसा हुआ हो कि आपके आपका जो दिल है वो अंदर से रो रहा हो और आपको लोगों को हंसाना पड़ा हो?
कई दफ़ा ऐसा हुआ है कि कोई बहुत अजीज शख्सियत, दोस्त, अहबाब कोई इंतकाल कर गए, अब उनके अपने जनाजे में भी जाना है और शो भी चल रहा है। तो रज़ाक राजू जिस दिन मरे थे, अल्लाह उनको गरीक रहमत करे, तो मेरा ड्रामा चल रहा था, दो शो थे उस दिन, ड्रामा चल रहा था और एक शो के बीच में मुझे इत्तला मिल गई कि उसकी डेथ हो गई है इंटरवेल में। वो इंटरवेल से एंड तक करना मुश्किल हो गया, मैं नहीं कर पा, ड्रामा समझ नहीं आ रहा कैसे हंसाएं लोगों को। ख़त्म करके फिर हमने दूसरा शो पोस्टपोन किया और फिर हम उसकी जनाजे में चले गए। ऐसे मुझे मोइन भाई के टाइम पे हुआ। मोइन भाई के साथ एक बड़ी अटैचमेंट थी, क्योंकि मैंने जो अपनी ज़िंदगी का सबसे अच्छा ड्रामा किया था पहला, वो उनके साथ किया था।
उमर भाई, आपने सारी जिंदगी माशाल्लाह इतना हंसाया, लिखा बहुत, और ड्रामा ऐसे किया सारी जिंदगी के मूड चेंज होता था भाई का, कि आधा ड्रामा कर लिया ना तो मूड चेंज हो गया कि अब भी यहाँ से अब चेंज मारना है, कुछ और करना है, खड़े खड़े चेंज होगी, सिचुएशन चेंज होगी, कैरेक्टर चेंज हो गया। अल्लाह पाक ने ऐसी महारत दी हुई है, तो लोगों को इतना खुश किया।
माशाअल्लाह।
खुद किससे खुश होते हैं? कोई ऐसा आदमी है दुनिया में?
मैं बहुत सारे लोगों से खुश होता हूँ और उनसे मैं मिलता हूँ और खुश होता हूँ उनसे मिलकर। जैसे मैं, मुझे ज़ाती तौर पे वसीम अब्बास से मिलना बड़ा अच्छा लगता है, मगर वो इतना कुछ गंदा इंसान है कि वो मुझे मिलता ही नहीं है, बेहुदा आदमी।
ये 20 साल से ऐसे चल रहा है, मैं 20 साल से देख रहा हूँ।
और मैं really I love him, really I love, मैं उसके दुआ गो रहता हूँ, या अल्लाह उसको सेहत
आज
ये लव एंड हेट रिलेशनशिप है।
तंदुरुस्ती इतनी मुझे उससे, मैं आपको अंदाजा मैं आपको बता नहीं सकता मुझे कितना how much I love him.
नहीं, वो वाकई ऐसे है। अब तो वो कराची में है तो अब भी मुलाकात नहीं होती उनसे।
नहीं नहीं मिलता यार, गरूर तकब्बुर उस आदमी में तकब्बुर है, गरूर है,
नहीं नहीं नहीं। अच्छा, वो वो जब आंखें यूं फाड़ के देखते हैं तो
आंखें फाड़ना और बोलना ओ यार मैं थैंक यू। मुझे उसका जो है ना पता नहीं मुझे वो क्यों अच्छा लगता है, हालांकि उसके अंदर क्वालिटीज नहीं है कि मैं उसको लाइक करूं, लेकिन मैं मैं फजूल खर्चियां भी तो करता हूँ, तो वसीम मेरी फजूल खर्ची वाला लव है, लेकिन बहुत अच्छा है, मुझे बहुत अच्छा लगता है।
ये आप कह रहे हैं ना।
क्या बात है वसीम भाई की, क्या बात।
मुझे अल्लाह ताला उसको जिंदगी सेहत तंदुरुस्त दे।
यानी कि उमर भाई के इनके अंदर की औरत को आपने तलाश की है।
इसके अंदर एक औरत है मगर उसने आत्महत्या की हुई है, बाहर नहीं आती वो।
<laughs> वो
नहीं, इसके इसका एक स्टाइल देखिए, हर आदमी का एक स्टाइल होता है काम करने का, इसके अंदर वो भी है थोड़ा स्टाइल कि ये जब लेडीज बनता है तो बहुत अच्छा परफॉर्म करता है, ये होता है।
उसी वजह से तो
अच्छा, इनके अंदर जो औरत है वो हर वक्त नाचती क्यों रहती है?
उमर भाई मुझे ये
गुर्बत की वजह से,
वो असल में बहुत जल्दी बहुत ज्यादा कमाना चाहती है।
अपनी गुर्बत दूर करने के लिए। हाँ।
पाकिस्तान में आ, कौन सी आवाजें हैं जो आपको पसंद है?
मैं जी दीवाना बहुत ज्यादा मेहदी हसन साहब का बहुत बड़ा फैन हूँ मैं, मैडम का और मैडम का और आबिदा परवीन जी का, और इसके अलावा मुझे इकबाल बानो भी बहुत पसंद थे, बहुत आला गाती थी इकबाल बानो, और सुरैया मुल्तानीकर और हुमैरा चन्ना, हुमैरा चन्ना और अल्लाह भला करे अपना जो एक लड़की थी जिसे मैंने इंट्रोड्यूस किया था आ, फिल्म में, चश्मा लगाती थी, क्या नाम था उसका यार,
मलका तरन्नुम नूर जहां जी का।
शाजिया मंजूर।
शाजिया मंजूर।
शाजिया मंजूर।
शाजिया मंजूर
और
अच्छा, ये आवाजें तो आपको अच्छी लगती थी, वो आवाज भी आपको अच्छी लगती है जो विस्पर में होती है।
आप इतने बड़े,
अजी सुनिए, आइए, कहाँ जा रहे हैं आप,
उन, उस,
वो नहीं, वो, वो उन आवाज़ों का तो मैं आदी हूँ,
इस किस्म की आवाजें।
स्पेशलिस्ट हैं, प्रोफेसर
आदी हूँ।
लेकिन वेलकम बैक। बहुत कम ऐसा होता है कि अल्लाह ताला किसी को अच्छा गला अता करे और खूबसूरत शक्ल से भी नवाजे। तो मेरी जो आज की मेहमान है वो
Thank you very much Resham, please, बड़ी मेहरबानी, आपने मेरे लिए इतने कीमती लफ्ज़ कहे,
उन्होंने ये कहा है कि मेरी जो आज की,
मेरा इशारा किया उन्होंने, मेरी बात कर रही हैं।
आप।
इन्होंने भी गजलें गाई थी मलका जी मैडम जी की,
जी जी जी
हाँ मैंने गाई थी, अच्छी गाई
जो कि
मगर वो सही नहीं गाएंगे इनसे,
थी मैंने।
हाँ जाहिर है वो जो मैडम
हाँ हाँ
इनसे सही नहीं गाएंगे।
जी ने गाई हैं।
ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਤਾਂ ਗਜ਼ਲਾਂ ਇਕੱਠੀਆਂ ਕਰਕੇ ਨਾ ਉੱਤੇ ਬਹਿ ਗਏ ਸਨ, ਫਿਰ 21 ਦਿਨਾਂ ਬਾਅਦ ਉਹਨਾਂ ਚੋਂ ਕਈ ਗਜ਼ਲਾਂ ਹੋਰ ਨਿਕਲ ਆਈਆਂ।
अच्छा ये देखे काम ऐसा है कि बहनों में भी जेलसी है।
हम्म क्यों बात,
जी
कि वो अपनी बहन को क्या कह रही हैं कि ये गज़लें तुम गाओ, हालांकि हालांकि मैडम नूरजहाँ की जी की गज़लें नहीं कोई गा सकता ऐसे।
नहीं नहीं।
बेशक।
नहीं नहीं लता दीदी मेरा बड़ा प्यार है।
बहुत।
हम जब छोटे होते थे तो इकट्ठे स्कूल जाते थे, एक बीच में दोनों पढ़े।
उमर भाई, सायरा के क्रेडिट में माशाल्लाह बेहद काम है। बहुत कम सिंगर्स ऐसी होती हैं कि जिनकी फिल्मों में इनके क्रेडिट पे चूड़ियाँ बहुत बड़ी सुपरहिट।
मैंने बहुत, ये बहुत वर्सटाइल हैं। अभी हमने अपना एल्बम बनाया था एक दफ़ा गज़लों का, और उसमें सायरा ने बहुत अच्छी गज़ल मैंने कंपोज किया, इसने दो गज़लें इसने किया, इतना अच्छा गाया, आप सोच, बहुत उम्दा गाया।
बहुत अच्छी दो गज़लें की थी मैंने, बड़ी अच्छी थी, बड़ी अच्छी गज़ल, बड़ी अच्छी बनाई थी इन्होंने।
और इन्होंने तो माशाल्लाह देख लें कौवे के लिए गा दिया जिसके लिए कभी किसी ने नहीं गाया, कोई तोते के लिए, मैना के लिए, सब के लिए गा दिया। उड़ उड़ते
बड़े
कबूतर के लिए भी
दुकान।
बड़ी रहमदिल औरत है
गाया है। मैं नहीं जी, सैयद नूर साहब रहम दिल हैं जिन्होंने गवाया है।
उमर भाई, ये बताइए कि बचपन की शरारतें याद हैं आपको कि क्या शरारतें किया करते थे आप?
जी। जी ना, हकीकत बात है, मैं बचपन में शरारती नहीं था, क्योंकि मेरे मैं मैं कुछ बातें ऐसी होती हैं जो मैं बता देता हूँ सच्ची साहब। मैं पाँच साल का था, मेरे वालिद साहब की डेथ हो गई थी, और मैं दस साल का था तो मैं एक कारखाने में वेल्डिंग पे लग गया था, और मैं पंद्रह साल की उम्र तक जो है ना इलेक्ट्रिक वेल्डर बन चुका था, लूम मशीनें बनाता था, और ये मेरा काम हो गया था कि मेरे अंदर शौक़ बहुत था काम करने का।
हम्म।
फिर सोलह साल की उम्र में मौका मिला तो मैंने ड्रामा लिखा बायोनिक सर्वेंट। उससे पहले ऐसे छोटे छोटे ड्रामे करता था एक आधा दिन के, उसमें मोइन भाई थे, तो मोइन भाई की वजह से वो ड्रामा चला, लोगों ने बड़ा पसंद करा। इसलिए पसंद किया कि मोइन भाई, अल्लाह उनको गरीक रहमत करे, वो ऐसे आर्टिस्ट थे कि उनके साथ मैं खड़ा हुआ था तो लोग कहते थे यार ये तो मोइन अख्तर हैं, मगर ये लड़का कौन है भाई।
हाँ
तो उस वो मेरी पहचान बन गया, वो शख्स मेरी पहचान वो शख्स बन गया। हालांकि मेरी चाहत इतनी ज़्यादा जो बहुत मेरे दिल से मैं जिसे चाहता था, जिस बंदे को, उन, उनका नाम था मुनव्वर ज़रीफ साहब। उनको तो मैं मतलब आ, आज भी अगर कोई मुझसे कहे कि मैं दुनिया में किसको पसंद करता हूँ तो वो वही बंदा है सिर्फ मुनव्वर
जवाब नहीं था उनका।
क्या बात,
साहब।
क्या बात,
तो मैं जब लाहौर आया, मैं दाता साहब सलाम किया, मीरा हुसैन ज़ंजानी रहमतुल्लाह में सलाम किया, पीर मक्की शाह में सलाम किया, और फिर चौथी जो गया बीबी पाक दामन सलाम किया, और उसके सामने उनका शोगरा होटल के पीछे घर था, वहाँ गया और मैं उस दीवार को चूम के आया जिस मकान में वो रहते थे।
क्या बात, ज़बरदस्त,
आए।
I love him, he was a nice and he was a very talented guy.
क्या बात है।
अच्छा, ज़िंदगी में आपने हर फील्ड में, मतलब अपने जो शोबे से रिलेटेड है, बहुत ज़्यादा काम किया और बेशुमार और अच्छा काम किया।
अल्लाह की रहमत।
और आगे अब ऐसी कौन सी फील्ड है जिसमें काम करना चाहते हैं जो रह गई हो कि अब मैं ये करना चाहता?
देखिए, अब जैसे हमें अल्लाह ताला ही लेकर के चलता है, इंसान तो अपने आप डिसाइड कर नहीं सकता, क्योंकि बेहतरीन आपके लिए अल्लाह ही सोचते हैं।
बेशक।
अब ये चलते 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 सारा कुछ करते कराते सब कुछ ले तो आगे सारे अवार्ड अवार्ड ये वो सब फिल्म विल्म थिएटर टीवी सब कर करा के अब अल्लाह ने एक दिया है कि जी हॉस्पिटल बना लें आप, ताकि अपनी आक़िबत सुधार ले, कोई तो नेकी का काम कर जाए, दुनिया के लिए सदका जारिया हो जाए, हमारे माँ बाप की भी मग़फ़िरत हो, हमारी भी हो, और अल्लाह ताला उसमें हमें कामयाब कर दे।
हम्म।
तो वो लम्हा आ गया।